Hello my friends, welcome back to our channel mechanical jobs. दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे उन कैंडिडेट्स के लिए जो कि अपनी फर्स्ट जॉब देख रहे हैं या फिर वो जॉब चेंज करना चाह रहे हैं बट उन्हें जॉब नहीं मिल पा रही। सो दोस्तों आपको पता है कि आपने बी बी टेक किया है किसी भी फील्ड में, मान लीजिए सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, कंप्यूटर्स, ठीक है, बट आप जॉब को अप्लाई करते हैं और आपको जो जॉब है वो नहीं मिल पाती। तो दो चीज़ों से आप एक चीज़, सबसे पहले आप ये चीज़ सोचना कि कुछ कैंडिडेट्स होते हैं वो फटाफट जॉब के लिए जैसे ही अप्लाई करते हैं, जैसे पास आउट हुए हैं, उनका सीवी सेलेक्ट हो जाता है और कंपनी उनको शॉर्टलिस्ट करके बुलाती है, चाहे किसी भी तरह की उनकी परसेंटेज हो, और वो वहाँ पर सेलेक्ट हो जाते हैं। और आप इतनी ज़्यादा हज़ारों जॉब अप्लाई कर रहे हैं बट आपको रिप्लाई नहीं आ पाता, ठीक है। तो दोस्तों उसका सबसे मेन चीज़ जो कारण है वो है आपका resume, ठीक है। एक होता है cover letter और दूसरी चीज़ होती है resume. कुछ कैंडिडेट्स बोलते हैं कि सर जो मैंने resume है वही लगाना, cover letter की मेरे को ज़रूरत नहीं है। बट आज के टाइम में आपको ये चीज़ सोचनी है, आपके अकॉर्डिंग नहीं इंडस्ट्री चलेगी, इंडस्ट्री अपने जो है टर्म्स के अकॉर्डिंग चलती है। तो जो कंपनी है, मान लीजिए एचआर जो रिक्रूटर है वो इतने हज़ारों जो resume हैं वो चेक नहीं वहाँ पर आपके करेगा अगर आप अप्लाई करेंगे। वो जस्ट cover letter में आपकी एक शॉर्ट जो है डिस्क्रिप्शन आपके बारे में दी होगी और उसमें देखेगा कि आपको क्या आपने किया है, आप फ्रेशर हो या एक्सपीरियंसड हो, किस तरह की आपका नॉलेज है, बहुत शॉर्ट टर्म्स में एक अच्छी लैंग्वेज में वो चीज़ बताई होती है, ठीक है। cover letter में कभी भी तीन चार लाइनें नहीं आती, cover letter एक पेज का होना चाहिए बट प्रॉपर उसकी जो है लैंग्वेज एक होती है जिसको टेक्निकल लैंग्वेज बोलते हैं, ठीक है। सो दोस्तों आपकी जो है इंजीनियर हो, इंजीनियर्स की टेक्निकल लैंग्वेज डिफरेंट है और टर्म्स में मान लीजिए कोई कॉल सेंटर में है या अकाउंट्स में है, उनकी लैंग्वेज बिल्कुल डिफरेंट है। तो जो इंजीनियर्स हैं उनकी जो लैंग्वेज है, cover letter हो या resume, वो प्रॉपर टेक्निकल होना चाहिए, प्रॉपर प्रोफेशनल आपका जो है वहाँ पर प्रोफेशनलिज्म दिखना चाहिए आपके जो है resume में प्लस आपके cover letter में, ठीक है। तो अब मैंने जैसे बात की आपको कि कुछ कैंडिडेट्स का जो है सीवी है वो सिलेक्ट हो जाता है बट आपका नहीं होता। सो दोस्तों जो सीवी होता है वो सबसे पहले जो मैटर करता है पैटर्न है, हर एक कॉन्टिनेंट है उसमें पैटर्न अलग अलग है। अब हमारी जो इंडिया में उसका पैटर्न अलग है, अगर आप उसी इंडियन resume को कनाडा के लिए यूज़ करोगे तो आपका सीवी शॉर्टलिस्ट नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पर जो है पैटर्न अलग चलता है। यूएस के लिए अलग पैटर्न है, यूएस और कनाडा का ऑलमोस्ट सेम पैटर्न है 99%। फिर दूसरा है गल्फ़ का पैटर्न बिल्कुल अलग है, और यूरोपियन जो है, जैसे यूरोप में कंट्री हैं इटली, फ्रांस, स्पेन, इंग्लैंड, तो उनका जो है दोस्तों पैटर्न जो है सीवी का वो बिल्कुल डिफरेंट है। तो अगर आप सीवी का वो फॉर्मेट बना के उन इंडस्ट्रीज़ में भेजेंगे तभी आपका सीवी सिलेक्ट होगा। अब मैं यहाँ पर सबसे पहले बात करूँगा इंडिया में। इंडिया में अगर जब आप जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, आपका resume है नॉर्मल टर्म्स में बना होता है तो आपका सीवी शॉर्टलिस्ट नहीं हो पाता, क्योंकि वहाँ पर कंपनी ये नहीं चाहती कि मिस्टर अशोक है या मिस्टर अजय है या कोई भी कैंडिडेट है कि वो अप्लाई कर रहा है। कंपनी आपको नहीं जानती, बट कंपनी आपके resume को देख के ही कंपनी आपको शॉर्टलिस्ट करेगी और आपको इंटरव्यू के लिए बुलाएगी। तो सबसे मेन आपका resume है प्लस cover letter है। अगर वो प्रोफेशनल नहीं होगा तो आपका सीवी शॉर्टलिस्ट नहीं होगा। अब सबसे पहली बात है कि resume होना किस तरह चाहिए। प्रॉपर जो है पैटर्न से आपका resume बना होना चाहिए, जिसमें आपका जो है प्रोफाइल पूरा मेंशन हो, resume में आपके स्किल्स मेंशन हो, आपका प्रोजेक्ट मेंशन हो, ठीक है, आपकी इंटर्नशिप मेंशन हो, आपकी क्वालिफिकेशन हो, अगर आपके पास एक्सपीरियंस हो एक्सपीरियंस हो, बट अगर आप फ्रेशर हो तो आपने इंटर्नशिप या इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग की है तो क्या कुछ सीखा है वहाँ पर, वो हर चीज़ मेंशन होनी चाहिए। अगर आपने कोई प्रोजेक्ट किया है, वो प्रोजेक्ट कंपनी के लिए क्या महत्व रखता है, मतलब आपने कोई प्रोजेक्ट बनाया, मान लीजिए कोई सोलर कुकर बनवाया, ठीक है, तो सोलर कुकर से क्या फ़ायदा हो रहा है अगर आपने अपने कॉलेज में बनाया या किसी इंडस्ट्री के लिए बनाया, ठीक है। सोलर कुकर तो बहुत से जो है प्रोजेक्ट्स अलग अलग बनाया, बट आपने किस तरह का प्रोजेक्ट बनाया उससे जो है वो आने वाली जो पीढ़ी है उसको फ्यूचर में क्या फ़ायदा मिलेगा, उस तरह की जो है आपके जो है प्रोजेक्ट अच्छे होंगे तो कंपनी को लगेगा हाँ इनोवेटिव कैंडिडेट है, कैंडिडेट को नॉलेज है, ग्रोथ के लिए काम करेगा, हमारी भी अच्छी आर एन डी में इसकी ज़रूरत है। तो इस तरह की दोस्तों ये सारी चीज़ जो चीज़ें हैं आपका resume उस पैटर्न में होना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि आप हमसे भी resume बनवाना चाहते हैं, हमारे टॉप के प्रोफेशनल हैं इंडिया में, हमारे टॉप में प्रोफेशनल हैं जो हर एक वर्ल्ड के लिए, मतलब मान लीजिए आप गल्फ़ के लिए या यूएस और कनाडा के लिए या यूरोप के लिए या फिर इंडिया के लिए अगर आप resume बनवाना चाहते हैं तो mechanical jobs official at the rate Gmail dot com पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसकी जो मैं आपको बता रहा हूँ, इसकी जो मैं आ ईमेल आईडी है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा। अब कुछ कैंडिडेट सोचते हैं कि सर नहीं हम खुद भी बना सकते हैं, तो उसी के लिए हमने आपके लिए एक और फैसिलिटी रखी है कि इसके जो ये सारे इंडियन या फिर Gulf pattern, US and Canadian pattern है, जितनी भी ये हैं, अगर आप इसके टेम्पलेट्स चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ही मिल जाएंगे। आप लोग आपको वहाँ पर दस पंद्रह या फिर अभी हमने डाले हैं गल्फ़ के, आपको चौबीस टेम्पलेट मिलेंगे, आप उसमें से अच्छा टेम्पलेट जो भी लगे वहाँ पर करके यूज़ कीजिए, क्योंकि वो सारी जो टेम्पलेट है वो हाई रेटेड टेम्पलेट वो है टेम्पलेट्स हैं जो कैंडिडेट वहाँ पर सेलेक्ट हुए हैं कंपनियों के। वो इस तरह के टेम्पलेट्स हैं जिसमें आप अपना पैटर्न रख के पूरा प्रॉपर बनाते हैं तो आपका सीवी फटाफट वहाँ पर कंपनी में जो है शॉर्टलिस्ट होता है। अब शॉर्टलिस्ट होने के बाद क्या बारी आती है, आप शॉर्टलिस्ट हो जाते हो, फिर आपने इंटरव्यू आपने क्रैक करना है, इंटरव्यू से रिलेटेड अपनी प्रिपरेशन करनी है और आप कंपनी में लग जाएंगे। एक बार एमएनसी का टैग लग गया तो ज़िंदगी संवर गई, कोई दिक्कत नहीं होगी। हमेशा एक बार एक्सपीरियंस अच्छा हो गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। सो दोस्तों इसी के साथ ही जो है हमने कल भी एक वीडियो यहाँ पर जो है निकाली थी आपको, जिसमें हमने एक्सेल शीट के बारे में भी बताया था अगर आपको एक्सेल शीट चाहिए थर्टी थाउजेंड कंपनी की तो वो भी आप हमें mechanical jobs official at the rate Gmail dot com पर कॉन्टैक्ट करके आप दोस्तों पूछ सकते हैं। सो दोस्तों ये जो है बहुत से कैंडिडेट्स ने ली भी है और वो इस चीज़ का दोस्तों फ़ायदा भी उठा रहे हैं, ठीक है। तो हमारी जो कल की वीडियो है उसमें हमने ये चीज़ बताई है दोस्तों आपको, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप इनके पैटर्न है जो है वो लेना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं, या mechanical jobs official at the rate Gmail dot com पर दोस्तों आप कॉन्टैक्ट भी करके यहाँ से जो है हमसे हमारे प्रोफेशनल से दोस्तों बनवा भी सकते हैं। सो दोस्तों इसके साथ ही कहूँगा व्हाट्सएप ग्रुप पे भी जो है हम रजिस्ट्रेशन यहाँ पर लेकर आए हैं। हमसे कल से जो है व्हाट्सएप ग्रुप है अपना स्टार्ट कर दिया है, हज़ारों से ज़्यादा जॉब से हम वहाँ पर शेयर कर रहे हैं, क्योंकि यूट्यूब पे जो है हम डायरेक्ट आपको एकदम नोटिफिकेशन कई बार नहीं पहुँच पाती, या फिर एक जॉब आती है तो हज़ारों कैंडिडेट अप्लाई करते तो आपको जॉब नहीं मिल पाती। तो अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप हमारा ज्वाइन कर लोगे तो वहाँ पर जितनी जॉब्स हैं आपको ऑल इंडिया की आ रही हैं वो यहाँ पर आपको शेयर होती रहेंगी। जस्ट उसकी एक छोटी सी अमाउंट है टू फिफ्टी रुपीज़, जो कि वन ईयर के लिए आपकी वैलिड है। अब वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से वो भी आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप दोस्तों उसको ज्वाइन कर सकते हैं। मैं आशा करता हूँ यहाँ पर आपको दी गई जानकारी अच्छी लगेगी, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।